हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आप सभी को मालूम है कि हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी के लिए डेली आईटीआई का पेपर सॉल्व किया जा रहा है। अर्थात जो आईटीआई के स्टूडेंट हैं, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, चाहे उनका फर्स्ट ईयर में बैक लगाओ, चाहे वो इस समय फर्स्ट ईयर के एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए यहाँ पर जो पहले क्वेश्चन पूछे गए थे पेपर में वैसे ही क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिए जा रहे हैं। उसी में से तो सभी लोग वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और इस तरह की डेली वीडियो पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख जाएगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबा लीजिएगा और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह से, क्योंकि पहले भी मैंने आपको पंद्रह क्वेश्चन प्रोवाइड कर दिया, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उस क्वेश्चन को भी देख लीजिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, इनमें से कौन सा उदाहरण गैर ओमिक प्रतिरोध का है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए जो डायोड होता है, जो कि यहाँ पर ऑप्शन में हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर डी, ये हमारा क्या है, गैर ओमिक प्रतिरोध है। कैसे, देखिए मैं आपको यहाँ पर पूरी आपको समझा देता हूँ जानकारी। जो डायोड होता है दोस्तों गैर ओमिक प्रतिरोध का उदाहरण होता है। क्यों, बहुत सारे लोग कहेंगे क्यों ऐसा क्यों होता है, तो दोस्तों इसका रीजन है कि वे प्रतिरोध जो ओम के नियम का, अर्थात आई प्रोपोर्शनल टू जो आपका होता है आई प्रोपोर्शनल टू बी, इसका जो पालन नहीं करते हैं वो आपका ओम अर्थात गैर ओमिक प्रतिरोध के अंतर्गत आते हैं, या उन्हें हम गैर ओमिक प्रतिरोध चालक कहते हैं। जैसे कि हमारा डायोड हो गया जो कि ऑप्शन में दिया गया है, और आपका एलईडी भी आता है और एलडीआर भी आता है, थर्मिस्टर भी आता है। ठीक है, ये जो आते हैं ये श्रेणी समांतर सेलोक में संयोजन के अंतर्गत भी आते हैं, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर सत्रह पे। कह रहा है क्वेश्चन कि निम्न में कौन सक्रिय अवयव है। धारा यहाँ पर दिया गया ऑप्शन धारा स्रोत, बी ऑप्शन दिया गया प्रतिरोध, और सी ऑप्शन दिया गया प्रेरकत्व, और डी ऑप्शन दिया गया संधारित्र। तो दोस्तों देखिए जो धारा स्रोत का एक सक्रिय अवयव होता है, अर्थात जो एक्टिव एलिमेंट होता है, अर्थात जिसको हम सक्रिय अवयव बोलते हैं, तो हम पहले तो यहाँ पर ऑप्शन में जो यहाँ पर हमारा दिया गया है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही, अर्थात धारा स्रोत। अर्थात हम कह सकते हैं कि धारा स्रोत जो है क्या है, एक सक्रिय अवयव है, मतलब कि एक्टिव एलिमेंट है। और सक्रिय अवयव किसे कहते हैं, तो वे अवयव जो ऊर्जा प्रदान करते हैं वो आपका सक्रिय अवयव कहलाते हैं। अब जैसे में हम ले लें तो जैसे में हमारा बैटरी आता है, जनित्र आता है, और आपका वोल्टेज स्रोत आता है, और धारा स्रोत आता है। ये जो होते हैं क्या होते हैं, ये आपका सक्रिय अवयव मतलब कि एक्टिव एलिमेंट के अंतर्गत आते हैं, तो इनको आप ध्यान रखिएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे।
क्वेश्चन नंबर अठारह को देखिए, कह रहा है क्वेश्चन कि प्रतिरोध के आर पार मतलब अक्रॉस उष्मा पैदा होती है, जो कि अब यहाँ पर ऑप्शन आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन से आपको समझ में नहीं आ रहा है कि ये पूछ क्या रहा है। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया गया इनमें बहने वाली धारा के समानुपाती, बी ऑप्शन दिया गया प्रतिरोध के मान के व्युत्क्रमानुपाती, सी ऑप्शन दिया गया इनमें बहने वाली धारा के वर्ग के समानुपाती और डी ऑप्शन दिया गया प्रतिरोध के वर्ग के समानुपाती। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर पूछने का मतलब है कि जो प्रतिरोध का आर पर अक्रॉस जो पैदा होने वाली उष्मा है वो कैसे पैदा होती है और उसमें क्या कारण है। दोस्तों देखिए जो प्रतिरोध के आर पार उष्मा पैदा होती है जो जिसको हम इनमें से बहने वाली धारा के वर्ग क्या होता है, समानुपाती होता है। मतलब कि यहाँ पर H बराबर H प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, आई स्क्वायर होता है। अब ये सूत्र से निकल जाएगा और इसका जो सूत्र होता है H बराबर होता है आई स्क्वायर आर टी से हम निकालेंगे तो ये हमारा आ जाएगा H proportional to I square. तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी, अर्थात इनमें बहने वाली धारा के वर्ग क्या होता है, समानुपाती होता है। मतलब कि यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे आ जाते हैं। कह रहा है क्वेश्चन ईएमएफ का बीमा है। दोस्तों बहुत सारे लोगों ने ईएमएफ का नाम सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने नहीं पूछा, नहीं जानते होंगे। तो इस ईएमएफ का एमएफ का मतलब होता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स और इसका बीमा पूछ रहा है। तो इसको बीमा हम कैसे निकालेंगे? देखिए जो ईएमएफ का बीमा होता है पहले तो इसको जान लीजिए M L square A inverse T के घाते माइनस थ्री होता है, जो कि ऑप्शन में हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर ए। लेकिन इसको आप जान लीजिए इसको हम कैसे निकालते हैं। देखिए जिन भौतिक राशियों का जो इकाई समान होती है उनका जो विमीय मान होता है वो भी समान होता है। अर्थात यहाँ पर ईएमएफ का पूछ रहा है तो ईएमएफ एक प्रकार का विभव होता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। और जिसका जो होता है जिसका जो इकाई होता है वोल्ट होता है। और यहाँ पर हम सूत्र के अनुसार ज्ञात करें तो हमारा पहला यहाँ पर ज्ञात करने का जो तरीका है V बराबर डब्ल्यू अपान क्यू, ठीक है। तो V बराबर हमारा क्या हो जाएगा और W बराबर ई डी होता है आ, होता है तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा W बराबर ई डी, ठीक है। अब आई और Q है तो Q निकाल देंगे। और इसके बाद यहाँ पर यदि आपको बल का ये आपका एफ डी हो जाएगा, ठीक है, ये आपका एफ डी हो जाएगा। तो यहाँ पर बल का क्या होता है और इस तरह आप आसानी से निकाल सकते हैं यदि आपको इस तरह का आता है तो। तो यहाँ पर हमारा जो सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए अर्थात M L square A inverse T के कहते हैं माइनस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, यहाँ पर ध्यान से देखिए कि किसी तापीय कुंडली में तापीय प्रभाव किसके समानुपाती होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आई आई के या आई स्क्वायर के या आई आर स्क्वायर के या अंडर रूट आर के। देखिए ऐसा यदि आपके क्वेश्चन पूछे तो आपको समझने वाली बात है। देखिए किसी जो तापीय कुंडली में तापीय प्रभाव का जो धारा होता है ये वर्ग के समानुपाती होता है, मतलब कि आई स्क्वायर के यहाँ पर आई स्क्वायर के क्या होता है, समानुपाती होता है। मतलब कि यहाँ पर यदि आपका, मैंने आपको अभी पिछले में सूत्र बताया था एच बराबर यदि आपका दिया गया है आई स्क्वायर आर टी, ठीक है, और इसमें क्या होता है, जूल में होता है, तो ये आपका समानुपाती होता है आई स्क्वायर के, मतलब कि ये आपका जो कुंडली पर कुंडली में जो तापीय प्रभाव होता है, धारा होता है, ये आपका आई स्क्वायर की समानुपाती होता है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात आई स्क्वायर, तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 21 पे। कह रहा है क्वेश्चन एम्पियर सेकेंड किसकी इकाई है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। एम्पियर जो सेकेंड है ये किसकी इकाई है? बहुत सारे लोग जानते होंगे। देखिए ये किसकी इकाई है, तो ये आपकी आवेश की इकाई है। तो यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। थोड़ा सा इसके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए एम्पियर जो सेकेंड होता है आवेश की इकाई होता है, और आवेश को हम किससे डिनोट करते हैं, तो क्यू से डिनोट करते हैं। मतलब कि प्रदर्शित करने की बात किया जाए तो हमको क्यू से इसको हम प्रदर्शित करते हैं, और आवेश का इकाई कूलाम भी होता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। एम्पियर सेकेंड और आपका कूलाम भी होता है, तो दोनों को ध्यान रखिएगा। एम्पियर सेकेंड इसकी इकाई है आवेश के, और इसका एक और भी होता है कूलाम होता है, दोनों को ध्यान रखिएगा। और इसका सूत्र होता है तो Q बराबर हम एन ई के नाम से जानते हैं, और एक आपका होता है Q बराबर आई टी, और एक आपका होता है आ, आ, क्या होता है Q बराबर सी बी भी होता है, ठीक है। तो ये तीनों को ध्यान रखिएगा, और तीनों का जो आपका होता है कुलामी होता है, इसको ध्यान रखिएगा। तीनों का इकाई क्या होता है, कुलामी होता है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर बाईस पे। कह रहा है क्वेश्चन, दो बल्बों की रेट यदि 100 वाट 220 वोल्ट प्रत्येक का किया गया है, यदि यह बल्ब श्रृंखला में 220 वोल्ट की मुख्य आपूर्ति से जुड़े हैं तो दोनों बल्बों द्वारा खपत ऊर्जा होगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चनों को आपको लगाना पड़ेगा, और आप लगाएंगे कैसे, देखिए इसका आसान तरीका है। क्योंकि आप सभी को मालूम है कि हमारा सूत्र क्या होता है इस क्वेश्चन को लगाने के लिए, तो पहले यहाँ पर ध्यान लीजिए, इसी में आपका सूत्र छिपा हुआ है। आपसे पूछ क्या रहा है, यहाँ पर दो बल्बों की रेट यहाँ पर 100 वाट और 220 वोल्ट प्रत्येक किया जाता है, यदि यह श्रृंखला मतलब कि श्रेणी क्रम में है तो वोल्ट की आपूर्ति क्या होगी। तो यहाँ पर हमारा P का मान दे दिया गया है, ठीक है, और यहाँ पर हमारा दिया गया किसका मान, तो ये आपका धारा का मान इसमें से आपको निकालना होगा। तो यहाँ पर आपका वोल्ट का मान दे दिया है, मतलब कि यहाँ पर हमारा सूत्र जो लगेगा P बराबर वी स्क्वायर आर लगेगा। और चूंकि आप सभी को मालूम है P proportional to one upon R होता है, मतलब कि छोटा होता है। तो यहाँ पर देखिए श्रेणी क्रम में आए तो श्रेणी क्रम में हम सूत्र कौन सा लगाएंगे, आर इक्वल, ठीक है, R equal R one plus R two लगाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर यदि श्रेणी क्रम के तुल्य शक्ति की बात कर रहा है तो इसके लिए हम दूसरा सूत्र लगाएंगे जो होता है पी इक्वल, ठीक है, P one P two upon P one plus P two. तो यहाँ पर जो हमारा दिया गया पी का मान, पावर का मान सौ दिया गया है, तो सौ गुणे सौ, ठीक है, बटे सौ प्लस सौ। तो इस तरह हमारा क्या हो जाता है, देखिए सौ गुणे सौ और यहाँ पर सौ सौ पर दो सौ हो जाएगा, तो मतलब कि सौ गुणे सौ बटे दो सौ। अब इसको कटा दीजिए तो ये हमारा कितना आ जाएगा, पचास वाट आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा दोस्तों, पचास वाट। और ऑप्शन में हमारा कौन सा दिया गया, तो ऑप्शन नंबर बी दिया गया हमारा पचास वाट। क्लियर हो गया दोस्तों, कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर तेईस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि विद्युत तापक का प्रयोग धारा के किस प्रभाव पर होता है, रासायनिक या तापन या यांत्रिक या क्षेत्र। दोस्तों जो विद्युत तापन का प्रयोग होता है धारा के तापन प्रभाव पर होता है। और विद्युत तापन किसे कहते हैं, तो विद्युत तापन का जो प्रयोग होता है पहले तो इसको जान लीजिए, जैसे कि धातुओं का गलना करना, कठोरीकरण, मृदीकरण और उनको सुखाना या घरेलू कार्यों में वेल्डिंग, खाना पकाना, भवनों का सुखाना आदि में इसका ज़्यादातर प्रयोग होता है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, अर्थात तापन में इसका प्रयोग होता है विद्युत तापक का। क्लियर हो गया दोस्तों, उम्मीद है आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। इसका यहाँ पर तेईस वाला का जिन लोगों को कंफ्यूजन था इसको देख लीजिए। यहाँ पर पूछा गया है कि हमारे घर में जब हम अधिक भार वाले उपकरण का स्विच ऑन करते हैं तो हमने देखा कि उस बल्ब की चमक में थोड़ी सी कमी उत्पन्न होती है और स्विच ऑन करते समय इसका कारण है। तो दोस्तों देखिए, जब हम एक भार वाले भा, जो कि भारी भार के स्विच को हम ऑन करते हैं तो इसमें पहले तो स्पार्किंग होती है, इसको आप ध्यान रखिएगा। और क्या होता है स्टार्ट में, क्या होता है स्टार्ट करते हैं तो एक भारी भार परिपथ में अधिक धारा खींचता है, जिसके कारण पहले से चालू जो स्टार्ट बल्ब है थोड़ा सा धीम हो जाता है और जो बल्ब होता है वो भारी का भार के कारण समांतर है और इसलिए टर्मिनल वोल्टेज में ये कमी बल्ब को प्रभावित करता है, जो कि उस मामूली से धुंधलापन का कारण होता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, नॉट बी, ठीक है। जो लोग बी को यहाँ पर कवर किए थे उनको गलत हो जाएगा, यहाँ पर ए आप सही मार लीजिएगा, ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। यहाँ पर मैंने चौबीस क्वेश्चन आपको कवर कर दिया है और इसमें तापन सही हो जाएगा। और यहाँ पर हम आते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, पदार्थ का सबसे कम खाली स्थान मान एक अच्छा विषमवाहक अर्थात इंसुलेटर होता है।
देखिए दोस्तों, जो पदार्थ का सबसे कम चा, चालकता मान का एक अच्छा जो इंसुलेटर होता है वो वे पदार्थ होते हैं जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन बहुत ही कम होते हैं, जिनमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, वो आपका कहलाता है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा चालकता। तो ये आपका सही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 26 पे। कह रहा है क्वेश्चन, चालकता के गुण के अनुसार निम्न में से विषम का चयन करें, जिससे कि यहाँ पर आपका ऑप्शन में दे दिया गया चांदी दे दिया गया है और प्लास्टिक चांदी, कॉपर, प्लास्टिक, एल्युमिनियम दे दिया गया है। लेकिन दोस्तों देखिए, इसको आप ध्यान दीजिएगा, जिस पदार्थ में प्रतिरोध का जो मान होता है कम होता है उसे हम क्या कहते हैं, चालक, अर्थात यहाँ पर चालक कहते हैं। जैसे कि आपका ए एल कॉपर ए जी हो गया। और जिस पदार्थ में प्रतिरोध का मान होता है बहुत ही उच्च होता है उसे हम क्या कहते हैं, अचालक कहते हैं। जैसे कि प्लास्टिक पीवीसी आपका हो गया, बहुत सारी यहाँ पर उपकरण आ जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात प्लास्टिक। क्लियर हो गया दोस्तों। यहाँ पर हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारा ई सही हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 27 पे। कह रहा है क्वेश्चन के नीचे दिए गए पदार्थ में किस पदार्थ का प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक है। ताप गुणांक ऋणात्मक है। देखिए दोस्तों, कार्बन का जो प्रतिरोध होता है ताप गुणांक ऋणात्मक होता है, अर्थात उसका जो तापमान बढ़ने पर प्रतिरोध का मान कम होता है, सभी को मालूम होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा कार्बन में बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। यहाँ पर आपका स्टेटमेंट दिया गया है, जैसे कि 200 किलो ओम बराबर है 2 मेगा ओम के, और यहाँ पर दिया है एक विद्युत विद्युत विसंवाहक का प्रतिरोध उच्च होता है या विद्युत धारा को वोल्ट में मापने या एक मीटर का प्रतिरोध निम्न होता है तथा पथ में समांतर क्रम में आवेश जुड़ा होता है। दोस्तों देखिए, विद्युत जो विसंवाहक का जो प्रतिरोध होता है उच्च होता है, और जिन पदार्थों में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या नगण्य होती है अर्थात नहीं होती है वो आपका विसंवाहक इंसुलेटर कहलाते हैं। इसलिए यहाँ पर जो हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ये बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 29 पे। कह रहा है क्वेश्चन, चालकत्व के गुण के अनुसार निम्न में विषम पदार्थ का चयन करें। यहाँ पर यूरेका दिया गया है, सिंथेटिक और रेजिन और पायरेक्स और यहाँ पर प्रेस बोर्ड दिया गया है। देखिए दोस्तों, जो यहाँ पर सारे आपके ऑप्शन दिए गए हैं, यूरेका जो इसमें दिया दिया गया है केवल ये चालक पदार्थ है, ठीक है। जबकि जो यहाँ पर दो जो दिया गया आपका प्रेस बोर्ड, पायरेक्स और सिंथेटिक रेजिन, ये जो है कुचालक पदार्थ के अंतर्गत आते हैं। और हमसे पूछ क्या रहा है, चालकता के गुण के अनुसार निम्न विषम पदार्थों का चयन करें। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 30 पे। कह रहा है क्वेश्चन, चालकत्व के गुण के अनुसार निम्न में से विषम पदार्थ का चयन करें। सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है। देखिए इसमें आपका कौन सा सही हो जाता है, ऑप्शन के अनुसार चलिए, यहाँ पर सिरेमिक दिया गया है, जर्मेनियम दिया गया है, प्लास्टिक दिया गया है और पीवीसी दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन देखा जाए तो इसमें जो आपका सिरेमिक दिया गया और प्लास्टिक और पीवीसी दिया गया है, ये जो है ये कुचालक के पदार्थ हैं और जो जर्मेनियम है ये आपका अर्धचालक है। और जर्मेनियम जो होता है यहाँ पर जो आपका ऑप्शन में दिया गया है ये हमारा ऑप्शन के अनुसार चलें तो यहाँ पर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन के अनुसार। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको इतना ही क्वेश्चन कवर किया गया। यदि आपको इस तरह के क्वेश्चन पसंद आते हैं तो कमेंट में बताइएगा, और भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको कवर कर देने हैं ताकि आप एग्जाम में अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। तो इस क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर एक स्टूडेंट तक ऐसी जानकारी पहुँच पाए।